हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे मटर की खस्ता कचौरियाँ, जिसके लिए हमें चाहिए आधा किलो मैदा, आधा किलो मटर, जिसे हमने उबाल लिया है, डेढ़ सौ ग्राम देसी घी, एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, अमचूर पाउडर, एक एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, हींग, धनिया, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और चार हरी मिर्च कटी हुई। मैदे में घी डालकर इसको अच्छी तरीके से गूंद लेंगे। ये अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। इसमें थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गूंदेंगे। आटा तैयार हो चुका है। अब हम स्टफिंग बनाएँगे। पैन में तेल गरम करेंगे। उसमें हींग, अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च डालकर चलाएँगे। थोड़ा सा भुनने के बाद इसके अंदर जीर, धनिया पाउडर, अमचूर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। इन्हें डालकर थोड़ा सा चलाएँगे और इसमें मटर डाल देंगे। मटर हमने पहले से ही उबाल ली थी तो इसको बहुत देर तक नहीं करेंगे। सिर्फ़ पाँच मिनट इसके अंदर मसालों का फ्लेवर आने तक के लिए हम इसको पकाएँगे।
इसको थोड़ी देर ढक के रख देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। ये हमारी मटर गल चुकी है। अब गैस बंद करके इसमें हरा धनिया डालेंगे और इसको मैश कर लेंगे। इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। डीप फ्राई के लिए कढ़ाई में तेल डालेंगे। पूरी के साइज़ की लोइयाँ बनाएँगे। थोड़ा सा आटा लगाएँगे, हल्का सा काटेंगे और इस पर घी लगाकर फोल्ड कर लेंगे। सारी लोइयों को ऐसी करेंगे। अब इन पेड़ों को बेल लेंगे। इसको ऐसे हथेली में लेकर दो चम्मच डालेंगे और फिर धीरे धीरे इनका मुँह बंद कर देंगे। सभी कचौरियों को ऐसी कर लेंगे।
ये हमारी कचौड़ियाँ तैयार हो चुकी हैं। अब हम इनको तलेंगे। अब एक एक करके कचौड़ियाँ तेल में छोड़ेंगे। ये मंदी आँच पर धीरे धीरे तली जाएँगी। ये खस्ता होनी शुरू हो गई हैं। ये तैयार हो चुकी हैं। देखिए इनका कलर कितना सुंदर आया है। गैस बंद कर देंगे। और इन्हें प्लेट में निकालेंगे। लीजिए तैयार है खस्ता कचौरियाँ। होली के मौके पे मेहमानों को खिलाएँ और पूरे परिवार के साथ खाएँ। पसंद आए तो लाइक करें और मेरी अगली डिश जानने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.